तो दोस्तों आज ट्वेंटी फर्स्ट सितंबर 2023 बाजार में आज फिर से हमें एकदम से करेक्शन देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 19,742 पॉइंट पे लगभग 0.80% गिरावट के साथ। और इस बात का अलर्ट भी मैं आपको आज सुबह पौने सात वाली वीडियो में मेंशन किया था, क्योंकि कल रात में हमने देखा था फेडरल रिजर्व द्वारा एफएमसी मीटिंग आउटकम के बाद एकदम से डाउ जोन्स में भी करेक्शन देखने को मिला, साथ ही साथ नैस्डैक के अंदर भी मोर देन 1.5% के ऊपर हमें क्लोजिंग देखने को मिला गिरावट के साथ। तो उसका भी एक बहुत बड़ा इंपैक्ट आज हमें कहीं ना कहीं मार्केट ओपन होने के साथ ही एकदम से गैप डाउन ओपनिंग, उसके बाद लगातार गिरावट के साथ देखने को मिला। खैर दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट, कुछ इंपॉर्टेंट latest news के बारे में, साथ ही साथ ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफ I S D S का डेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, कल मार्केट प्रेडिक्शन, क्या कल फिर से बाजार पे गिरावट होगा या यहाँ से बाउंस बैक करेगा निफ्टी 50। तो चलिए देख लेते हैं, शुरुआत करेंगे मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या मेंशन किया कि कल बाजार यानी फ्राइडे के दिन किस तरफ मूव कर सकता है। तो आप देख सकते हो न्यूज़ के headline, Nifty form bearish candle, okay, expert see more weakness ahead. तो दोस्तों यहाँ पे एक्सपर्ट के द्वारा जो स्टेटमेंट आया कि आगे और भी गिरावट होने का चांस है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल मेंशन किया कि अगर आज की डेट में जहाँ पे क्लोजिंग दिया यानी 19,700 के ऊपर ये लेवल अगर खिसक जाता है यानी स्लिप करके नीचे आ जाता है तो उस केस में 19,500 से लेके 19,550 ये दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल बन सकता है। और ऊपर की तरफ दोस्तों जो रेजिस्टेंस यहाँ पे मेंशन किया अप्रॉक्स 19,900 से लेके 20,000 का जोन, तो ये दोस्तों एनालिस्ट द्वारा मेंशन किया कल मार्केट के ऊपर। नेक्स्ट दोस्तों वेदांता के ऊपर एक इंपॉर्टेंट अपडेट आया आज बाजार क्लोज हो जाने के बाद। जैसे कि आपको मालूम था आज एक स्पेशल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग ऑर्गेनाइज किया था, खास करके जो फंड रेजिंग से रिलेटेड दोस्तों अपडेट आ चुका है। ये देखिए, Vedanta board approve raising 2500 crore on non convertible debenture यानी एनसीडी के थ्रू। ये बहुत अच्छी अपडेट है इसलिए भी क्योंकि कोई भी कंपनी जब फंड रेज करता है डेट के थ्रू यानी आप बोल सकते हो एक टाइप का बॉन्ड्स के थ्रू, ठीक है, उस केस में हमेशा जो करंट वैल्यूएशन है उसके ऊपर बेचा जाता है इस बॉन्ड्स को यानी एनसीडी को, नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर को, ठीक है। तो जिस वजह से उसका जो इम्पैक्ट है आपको एकदम से पॉजिटिवली देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ दोस्तों कंपनी के द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट खास तौर से यहाँ पे डेट को रीपेमेंट करने के लिए एक स्टेटमेंट भी आया कि Vedanta resources in talk with PE funds, PE funds के साथ दोस्तों यहाँ पे बातचीत चल रहा है, लगभग एक बिलियन डॉलर के आसपास डेट रीपेमेंट भी करेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। बात यह है कि पी फंड की तरफ से जो यहाँ पे रिस्पांस आएगा कहीं ना कहीं दोस्तों उसके ऊपर भी बहुत कुछ वेरी करेगा। तो ये वेदांता के लिए काफ़ी अच्छी अपडेट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है विप्रो लिमिटेड की तरफ से। आज विप्रो के शेयर में हो सकता है कोई बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिला, बट विप्रो लिमिटेड की एडीआर में काफ़ी गिरावट हो रहा है और उसके पीछे का वजह यह है कि एक बहुत बड़ा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, कोई भी देखिए कंपनी का सीएफओ हो गया, सीईओ हो गया, एमडी हो गया, बहुत मायने रखता है कंपनी के लिए, खासतौर से जो पुराने लोग हैं, ठीक है। तो विप्रो का जो टोटल जो विप्रो का चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर जो अभी तक था जतिन दलाल, यहाँ पे रिजाइन दे चुका है, उनके जगह दोस्तों ले चुका है अपर्णा अय्यर नाम करके दूसरे और, ठीक है। जिस वजह से हमने देखा कि विप्रो की जो एडीआर वर्जन है, आगे हम चल के उसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे, उसके अंदर काफ़ी गिरावट देखने को मिला और कहीं ना कहीं इसका इंपैक्ट आपको कल भी देखने को मिलेगा मार्केट के अंदर विप्रो के शेयर के साथ। तो आप देख सकते हो ये न्यूज़ एक्चुअली पब्लिश हुआ था आज बाजार क्लोज होने के बाद। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट, तो आपको तो मालूम होगा अभी इंडिया और कनाडा का रिलेशन बिल्कुल ही अच्छी नहीं है, ठीक है। बीच में यहाँ पे काफ़ी टेंशन हो चुका है, टीट फॉर टैट हर देश की तरफ ही देखने को मिला। अब बात यह है कि कनाडा का जो पेंशन फंड्स है, इंडिया के अंदर कुछ ऐसे न्यू एज कंपनी, मतलब कुछ स्टार्टअप कंपनी आप जिसको बोलते, बोल सकते हो कि ऑलमोस्ट दो बिलियन डॉलर के आसपास इन्वेस्ट कर चुका है, नौ ऐसे इंडियन न्यू एज कंपनीज। तो ये पूरा लिस्ट देख सकते हैं, क्योंकि हमने देखा कि लगातार मतलब इस तरफ से भी कुछ ना कुछ रिप्लाई आ रहा है, इस तरफ से भी मतलब इंडिया की तरफ से भी रिप्लाई आ रहा है, कनाडा की तरफ से रिप्लाई आ रहा है, एकदम से दोनों ही देश दोस्तों बहुत ही एग्रेसिव मोड में आज की डेट पे, ठीक है। अब बात यह कि यहाँ पे बेच बूझ के निकल ना जाए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ कौन कौन सी कंपनी के अंदर ये जो कनाडा का जो फंड कंपनी है इन्होंने इन्वेस्ट किया, कुछ परसेंट काफ़ी अच्छा स्टेक भी है, जैसे कि एक्, अब देखिए कुछ अनलिस्टेड कंपनी भी है, कुछ लिस्टेड कंपनी भी है। जैसे कि देखिए एक्रो, यहाँ पे एक अनलिस्टेड कंपनी जिसके अंदर ऑलमोस्ट दो सौ बिरानबे करोड़ के आसपास जो कि इन्वेस्टमेंट है। बाईजूस की बात करें, एक एजुकेशनल जो कि कंपनी है, लगभग चौदह सौ छप्पन करोड़ के इन्वेस्टमेंट है। डिलीवरी एक लिस्टेड कंपनी, ठीक है, इसके अंदर भी ऑलमोस्ट आठ सौ उनासी करोड़ के आसपास जो कि इन्वेस्टमेंट है। उसके बाद देखिए यहाँ पे और भी कुछ कंपनीज है दो सौ सात करोड़, बट यहाँ पे और एक कंपनी मैं आपको दिखाता हूँ जोमेटो, ये देखिए जो कि लिस्टेड कंपनी है। जोमेटो के अंदर भी यहाँ पे कितना अमाउंट है वो तो अभी मालूम नहीं पड़ा, बट लगभग two point three seven percent के आसपास काफ़ी बड़ा स्टेक है, ठीक है। नायका की बात करें, यहाँ पे भी ऑलमोस्ट one point four seven percent के आसपास काफ़ी बड़ा स्टेक है। पेटीएम की बात करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो लगभग one point seven six percent के आसपास ये तीनों, ठीक है, एकदम न्यूली लिस्टेड कंपनी है, लास्ट एक दो साल के आसपास ही बाजार पे लिस्ट हुआ था, इसके अंदर काफ़ी बड़ा स्टेक है, साथ ही साथ डिलीवरी के अंदर भी स्टेक है। अब ये तो दोस्तों न्यू एज कंपनी हो गया, मतलब जो स्टार्टअप कंपनी, इसको छोड़ के कुछ ऐसे बड़े कंपनी भी है जैसे कि जिसको हम ब्लू चिप शेयर बोलते हैं, उसके अंदर भी काफ़ी बड़ा स्टेक है, जैसे कि कोटक महिंद्रा बैंक, जैसे आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड, जैसे कि Infosys भाई साहब, विप्रो, सेवरल अदर्स, ठीक है, ये सारे जो कंपनीज है और बैंक्स है, इसके अंदर भी ये जो कनाडा बेस्ड फंड कंपनी है इनके काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट है। अब देखिए ऐसा का चलता गया तो यहाँ पे लगातार एफ I के तो, क्योंकि देखिए ये सारे हैं तो एफ आईज, ठीक है, एफ आईज को जो लगातार सेलिंग देखने को मिला तो कहने की देखा जाए कि ये लोग भी सेल काफ़ी अच्छे से कर रहा है। अच्छा, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट अपडेट चलिए देख लेते हैं ग्लोबल मार्केट में अभी हालचाल क्या चल रहा है। डाउ जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज की बात करें, फिर से यहाँ पे गिरावट, जैसे कि आप देख सकते हो अभी समय हुआ है बारह बज के अट्ठावन minute, zero point six three percent already drop हो चुका है। अगर हम बात करें नैस्डैक, यहाँ पे भी बिल्कुल माहौल अच्छी नहीं है, मैं आपको रिफ्रेश करके दिखाता हूँ।
अभी देखिए 1.24 परसेंट, कल रात में भी डेढ़ परसेंट को ऊपर गिरा था, अभी अगर हम बात करें 1.24 परसेंट फिर से गिर चुका है। सेम चीज़ विप्रो, जो अभी मैं आपको बोल रहा था एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग चेंज हुआ, जिस वजह से देखिए विप्रो का जो एडीआर वर्जन है वहाँ पे लगभग डेढ़ परसेंट के आसपास 1.45% ड्रॉप हो चुका है। Infosys की बात करें तो यहाँ पे उतना गिरावट नहीं हुआ, फिर, फिर भी देखिए थोड़ा बहुत डाउन चल रहा है, ठीक है। Infosys एटलीस्ट यहाँ पे बार बार बीच बीच में रिकवर करने की कोशिश कर रहा है, बट रिकवर नहीं हो पा रहा है, क्योंकि ओवरऑल बात करें देखिए चाहे इंडिया की बात करें या यूएस की बात करें, मार्केट सेंटीमेंट काफ़ी बेरिश है, काफ़ी नेगेटिव है, ठीक है, जिस वजह से यहाँ पे भी थोड़ा हमें गिरावट देखने को मिला। बट प्रॉब्लम यह है कि कल अगर यहाँ पे देखिए एच डी एफ सी बैंक या आई सी आई सी आई बैंक के अंदर रिकवरी नहीं देखने को मिला तो कल फिर से बैंक निफ्टी गिरेगा, और बैंक निफ्टी गिरना मतलब पूरा निफ्टी फिफ्टी को लेके ही गिरेगा। तो जिस वजह से देखिए आईसीआईसीआई बैंक का जो एडीआर वर्जन है तीन परसेंट गिर चुका है, और एच डी एफ सी बैंक की बात करें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट मार्जिनल ट्रेड चल रहा है। बाकी बात करें देखिए गिफ्ट निफ्टी, गिफ्ट निफ्टी भी, भी थोड़ा बहुत नीचे चल रहा है, मतलब आज निफ्टी फिफ्टी जहाँ पे क्लोजिंग दिया उससे ऑलमोस्ट पचास साठ पॉइंट नीचे पहुँच चुका है। अब चले जो इंपॉर्टेंट डेटा मैं आपको लेके चलता हूँ एफ I S D S का डेटा, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। आज सबसे अच्छी पार्ट है कि जहाँ पे कल हमने देखा था डी I S ने सेल किया था, आज डी I S ने मतलब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने एटलीस्ट परचेस किया, टोटल जो नेट वैल्यू की बात कर रहा हूँ। सेम चीज़ एफ I S के द्वारा हमें एकदम से सेलिंग देखने को मिला, जो कि पहले से एक्सपेक्टेड भी था। एफ I S ने आज टोटल तीन हज़ार सात करोड़ के आसपास माल बेचा है, शेयर बेच के निकल गया। और डी I S की बात करें, इसको काउंटर करते हुए लगभग एक हज़ार एक सौ अट्ठावन करोड़ का शेयर परचेज भी किया। अब देखिए एफ I S के अंदर यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग देश की एफ I S हो सकता है, ठीक है, कनाडा बेस्ड कुछ फंड कंपनी भी हो सकते हैं, जैसे कि आपको मैं अभी एग्जाम्पल दिया, ठीक है, तो वो कुछ भी हो सकता है। अब देखिए इस टाइप की जब इमरजेंसी या बोल सकते हो टफ सिचुएशन मार्केट में क्रिएट होता है, इसमें अक्सर हमने देखा एफ I S द्वारा लगातार सेलिंग देखने को मिलता है। और एफ I S का जो मेजोरिटी ऑफ होल्डिंग हमने देखा खासतौर से ब्लू चिप शेयर, बड़े कंपनी और खासतौर से बैंकिंग शेयर जैसे कि H D F C bank, I C I C I bank, Kotak Mahindra, Axis bank, S B I, इसके अंदर काफ़ी भारी मात्रा में, ठीक है, तो जिस वजह से ये सारे शेयर लगातार हमें गिरावट देखने को मिला। अब चलिए दोस्तों मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न को लेकर चलता हूँ, वहाँ पर जाके इस टॉपिक को और अच्छे से और डिटेल में समझेंगे। निफ्टी फिफ्टी की लास्ट ऑलमोस्ट एक से डेढ़ महीने की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न। अब देखिए ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, सीधा पॉइंट पे बात करेंगे कि अगर गिरावट हो गया तो कहाँ पे सपोर्ट मिलेगा, एकदम फुल इंडिकेटर के ऊपर बेस करके, और ऊपर की तरफ कहाँ पे रेजिस्टेंस मिलेगा। तो हमने देखा अभी अभी जो एनालिस्ट की तरफ से मेंशन किया कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ, ये तो एक बेस सपोर्ट लेवल हो गया, मतलब एकदम से आप बोल सकते हो एक टाइप का बेस, जहाँ पे चाहे कोई भी शेयर हो, चाहे कोई भी एक यहाँ पे इंडेक्स हो, यहाँ पे एक सपोर्ट मिलता है पाँच सौ, हज़ार, ये बेसिकली एक बेस लेवल है। अब उसके ऊपर भी कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है, जैसे कि आप देख सकते हो ये वन डे का चार्ट पैटर्न है। वन डे के चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग इसका जो ट्वेंटी डेज की ईएमए, ये जो देखिए ब्लू कलर का लाइन, इसके ऊपर भी एक अच्छा सपोर्ट है, जिसका नंबर देखिए आज की रेट पे निकल के आ रहा है उन्नीस हज़ार छः सौ ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली। उसके नीचे जो रेड कलर का लाइन है जिसका नंबर निकल कर है अप्रॉक्सीमेटली 19,620। तो ये दो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है, ठीक है, कल के लिए ये दो सपोर्ट जोन आप चाहते हो यहाँ पे नोट डाउन भी कर सकते हो। ये 20 डेज और 50 डेज की एम है। ऊपर की तरफ बात करें एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस भी है, जैसे कि हमने देखा एनालिस्ट द्वारा मेंशन किया था कि 19,900 से लेकर 20,000 का एक अच्छा रेजिस्टेंस जोन है, सेम टू सेम। ये देखिए आपके सामने मैंने ओपन कर लिया है, 4 आवर्स का चार्ट पैटर्न है। यहाँ पे देखिए ऊपर की तरफ जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है 19,960 पे, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, तो कल इसी रेंज के बीच में मैं आपको थोड़ा रेंज लिख के देता हूँ, लगभग उन्नीस हज़ार साढ़े छः सौ नीचे की तरफ और ऊपर की तरफ अप्रॉक्सीमेटली 19,900 पकड़ लीजिए रफली। तो ये जो जोन है, ठीक है, तो ये जोन के भीतर कहीं ना कहीं कल मार्केट थोड़ा बहुत कंसोलिडेट करने का चांस है, ठीक है, ऊपर नीचे कुछ भी जा सकता है। बाकी बात करें यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है बैंक निफ्टी, क्योंकि बैंक निफ्टी लगातार ड्रॉप, इवन निफ्टी 50 से ज़्यादा जल्दी ड्रॉप हमें बैंक निफ्टी में देखने को मिला। I think ये आपको अब ज़्यादा बार बार बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बैंक निफ्टी में हमने देखा कि बड़े बैंक्स के अंदर एफआईएस का होल्डिंग ज़्यादा है और एफआईएस ने लगातार सेल किया, जिस वजह से बैंक निफ्टी में इस गिरावट सबसे ज़्यादा देखने को मिला, ठीक है। यह है इसके पीछे का लॉजिक। अब देखिए बैंक निफ्टी अगर कल एकदम से खिसक गया 44,500 का लेवल, तो उस केस में काफ़ी प्रॉब्लम फेस कर सकता है, क्योंकि उसके बाद सीधा सीधा नंबर निकल के आ रहा है 44,000 का जोन, क्योंकि लास्ट टाइम भी हमने देखा था बैंक निफ्टी ये जो 44,500 है यहाँ पे काफ़ी बार रेजिस्टेंस मिला था, जिस वजह से यहाँ पे आज की रेट पे सपोर्ट मिल रहा है, राइट। ये लेवल अगर ब्रेक करके नीचे पहुंच गया सीधा सीधा 44,000 पे जाके उठेगा। तो ये दोस्तों बैंक निफ्टी का लेवल हो गया। अब बाकी देखना ये होगा कि कल ये सारे लेवल्स पे क्या सपोर्ट मिलता है या फिर से ब्रेक करके नीचे जाता है। बट I think अगर कुछ यहाँ पे ठीक नहीं हुआ तो I guess कि देखिए थोड़ा बहुत यहाँ पे फिर से नीचे जाने का चांस है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट भी कुछ सही नहीं है, ठीक है। तो प्रिपेयर होकर चलिए, और उसके साथ साथ मैं बोलूँगा ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस टाइप की सिचुएशन हमेशा आपको एक अपॉर्चुनिटी के रूप में देखना चाहिए। बड़े कंपनी, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी की शेयर में काफ़ी अच्छा मौका बन जाता है इन्वेस्ट करने के लिए, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।